Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमबीबीएस बीडीएस के ऑल इंडिया कोटा में एडमिशन के लिए OBC reservation सिर्फ सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ही होता है। बाकी जो स्टेट की मेडिकल कॉलेज हैं उनकी 15% सीटों पर जो ऑल इंडिया कोटा के लिए रिजर्व हैं उनमें सिर्फ एससी एसटी का ही Reservation होता है, OBC का इसमें कोई Reservation नहीं होता। ऑल इंडिया कोटा में एमबीबीएस बीडीएस के एडमिशन में OBC के Reservation देने के लिए मद्रास हाई कोर्ट में केस चल रहा था। कई पॉलिटिकल पार्टीज भी इसका मामला उठा चुके हैं। मद्रास हाई कोर्ट ने सोमवार को इसके बारे में डिसीजन दे दिया है। मद्रास हाई कोर्ट ने केंद्र सरकार को निर्देश दिया है कि केंद्र सरकार, तमिलनाडु सरकार और एमसीआई तीनों के प्रतिनिधियों को शामिल करके एक समिति का गठन करें जो OBC के स्टूडेंट को OBC reservation देने के मुद्दे पर निर्णय करेगी। इसमें आगे कहा है कि अगले तीन महीने के अंदर इस कमेटी का गठन किया जाना चाहिए। कोर्ट ने कहा कि समिति द्वारा लिए जाने वाले निर्णय आगामी शैक्षणिक सत्र से मान्य होंगे। कोर्ट का यह कहना है कि ये निर्णय समिति ही करेगी क्योंकि कोर्ट सरकार के नीतिगत मामलों में हस्तक्षेप नहीं कर सकती। कोर्ट ने यह भी कहा है कि आरक्षण कानूनी और मौलिक अधिकार नहीं है। कोर्ट ने केस का डिस्पोजल करते हुए यह भी पाया कि ऑल इंडिया कोटा की सीटों पर OBC reservation प्रदान करने के लिए केंद्र किसी भी प्रकार का कानून पारित कर सकता है। तो दोस्तों, इसका सारांश यही निकलता है कि कोर्ट ने सारा मामला इस गठित होने वाली कमेटी पर और सरकार पर छोड़ दिया है। अगर ये कमेटी आरक्षण देती है तो आरक्षण लागू होगा, अगर ये कमेटी आरक्षण नहीं देती है तो ये आरक्षण नहीं लगेगा। तो ये तो अभी कमेटी के डिसीजन पर ही डिपेंड करेगा कि ऑल इंडिया कोटा में OBC reservation मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसके बारे में जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई जानकारी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।